हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar विद Ayush. और दोस्तों बात करेंगे इस वीडियो में Yes Bank के स्टॉक के बारे में। तो दोस्तों Yes Bank के अंदर आपने आज एक बड़ी तेज़ी देखी है और कह सकते हैं कि जो गिरावट हमने फ्राइडे के सेशन में दर्ज करी थी, आज स्टॉक कोशिश कर रहा है कि हाँ एक बढ़िया तेज़ी कर जाए और तेज़ी हो भी रही है। सबसे बढ़िया बात यही है, दस परसेंट ज़्यादा का मूव आता हुआ देखने को मिला है। फिर से स्टॉक ट्वेंटी रुपीज़ के करीब अब ट्रेड करता हुआ देखने को मिल रहा है। लेकिन अब सबसे इंपॉर्टेंट बात यही है कि क्या यहाँ से आगे के लक्ष्य होने वाले हैं। कुछ इंपॉर्टेंट खबरें हैं जिनके बारे में भी दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे। तो एक इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है, तो पूरा ज़रूर आप देखिएगा। फ्रेंड्स फर्स्ट टाइम अगर आपने चैनल को विजिट किया है, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब आप कर लीजिएगा। तो दोस्तों Yes Bank अभी करीबन उन्नीस रुपये पचास पैसे पे ट्रेड कर रहा है। अभी भी देखिए बाजार चालू है तो काफ़ी मूव आना लग रहा है कि आना चाहिए आखिरी के आधे जो पौन घंटा बचा हुआ है उसके अंदर। बट सबसे बड़ी बात क्या है कि जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ तो स्टॉक जो है वो अपने डेज हाई पे ट्रेड कर रहा है। उन्नीस रुपये पचपन पैसे का दोस्तों डे हाई है और उन्नीस रुपये पचास पैसे पे स्टॉक ट्रेड कर रहा है। तो स्टॉक अभी अपने डे हाई पे ट्रेड कर रहा है with eleven point seven five percent increase. And हुआ क्या है, क्योंकि आपको ये समझना पड़ेगा, Yes Bank अभी एक लग रहा था कि टर्न अराउंड स्टोरी बन रहा है, बिकॉज जब स्टॉक ने बढ़िया तेज़ी दिखाई और जब आपको बावन हफ्तों का हाई जो है बना करीबन चौबीस रुपये पचहत्तर पैसे का, तब लगा कि वापस से टर्न अराउंड हो रहा है। बट लास्ट वीक काफ़ी बुरा रहा, स्टॉक काफ़ी पिटा, काफ़ी नीचे आया, लेकिन अब फिर से दोस्तों यहाँ पर Yes Bank जो है वो इंक्रीज हो रहा है। धीरे धीरे करके आपको फिर से जो ट्वेंटी रुपीज़ का लेवल है वहाँ पर स्टॉक जाने की पूरी पूरी कोशिश करता हुआ नजर आ रहा है। दोस्तों अभी अभी मैं सिर्फ वॉल्यूम की अगर बात करें तो वॉल्यूम जो है वो ऑलमोस्ट अभी के आसपास जो हो चुकी है वो 44 करोड़ की वॉल्यूम जो है वो हमने देख ली है। 448 मिलियन की वॉल्यूम आपने देख ली है अभी अभी के अंदर, और ये अपना आप में दिखाता है कि डेफिनेटली एक एग्रेसिव बाइंग जो है वो आ रही है Yes Bank के अंदर। डिलीवरी की मैं अगर बात करता हूँ तो डिलीवरी डेफिनेटली अभी मार्क करना इतना जल्दबाजी होगा, बट अभी 22.74% के आसपास की डिलीवरी दिख रही है। ऑलमोस्ट दोस्तों यहाँ पर 4 करोड़ 74 लाख शेयर्स जो है वो आपको बाइंग साइड पे देखने को मिलेंगे वॉल्यूम में, एंड 2 करोड़ 17 लाख शेयर्स है सेलिंग साइड पे। तो बाइंग और सेलिंग का रेशियो अगर आप देखेंगे तो बाइंग अभी 50% से ज़्यादा आपको नज़र आ रही है, यानी एक एग्रेसिव बाइंग अभी भी हो रही है। सेलिंग प्रेशर जो है वो डेफिनेटली अभी आपको इस पर ज़्यादा देखने को नहीं मिल रहा है। ये एक बहुत बड़ा प्लस पॉइंट आपको देखने को मिलेगा। बट उसके पीछे की वजह क्या है, देखिए Yes Bank अगेन कह सकते हैं काफ़ी अंडररेटेड था और जिस प्रकार से मूव आना चाहिए था वो आया नहीं। Yes Bank के अंदर इन्वेस्टर्स ने काफ़ी अपना पेशेंस रखा, उसके बाद जाके दोस्तों वो 20 का लेवल आया। और ये बात हमेशा बहुत इंपॉर्टेंट होती है समझनी कि जब भी दोस्तों शेयर जो है कोई जो बहुत लंबे समय तक कंसोलिडेट करता है एक लेवल के आसपास, बस एक ही जोन में घूमता रहता है, उसके बाद जब वो चलना चालू करता है तो एक अच्छा मूव आता है।
आज हो क्या रहा है, आज मार्केट के अंदर आपको फिर से रिकवरी आ रही है। मार्केट के अंदर की रिकवरी की स्पेशल वजह क्या है, वो डेफिनेटली वापस से जो वो कोविड का फियर था वो कम हो रहा है। अब देखिए, यही हमेशा समझना पड़ेगा आपको बात कि मार्केट्स के अंदर जो भी न्यूज़ एकदम से निकल के आती है उसका इफेक्ट जो है वो एकदम से आता भी है और एकदम से चला भी जाता है। यानी आज आपने देखा कि देखिए मार्केट्स के अंदर एक बड़ी तेज़ी हो गई, जैसे ही वो खबर निकल के आई मार्केट ने धीरे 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 नहीं लेकिन एकदम से गिरा। तो कभी भी धीरे मूव नहीं आता है, हमेशा दोस्तों जो मूव आएगा वो स्पेसिफिक साइड पे बहुत ज़्यादा आएगा। इसलिए अभी आप देख रहे हैं कि Nifty ऑलमोस्ट दोस्तों आज इस प्रकार की तेज़ी दिखा रहा है, 18,000 के लेवल्स को रीगेन कर लिया है। Nifty बैंक में आपको तेज़ी है, Nifty पीएसयू बैंक में तेज़ी है, Nifty ऑटो इंडेक्स में तेज़ी है, सेंसेक्स आपको बढ़िया करता हुआ देखने को मिल रहा है। तो ये सब चीज़ों को आपको समझना पड़ेगा कि मार्केट का मूड माहौल इसी प्रकार से चेंज होता है। बट अब इंपॉर्टेंट क्या है कि Yes Bank के अंदर क्या इन लेवल्स पर खरीदारी हो सकती है। तो सबसे पहले अगर हम एक एक्सपर्ट व्यू का यहाँ पर देखें क्या उनका मानना है, तो Yes Bank share dips 25% after hitting 52 week high, is it good time to buy? अब इसमें क्या कहा गया है ये भी बहुत इंटरेस्टिंग है समझना, because जो तेज़ी हुई वो अपने आप में बहुत दमदार थी। फ्राइडे के सेशन में जो गिरा वो बहुत ज़्यादा खतरनाक था, because इतना गिरावट किसी ने नहीं सोचा था। जिस प्रकार से देखिए मार्केट्स ने स्टॉक को गिराया, लेकिन अब हो क्या रहा है, According to the stock market experts, the dip in Yes Bank share price can be a very big opportunity for high risk traders and investors as the stock has fallen due to weak Dalal Street sentiments. इस बात साफ है कि ये जो अपॉर्चुनिटी है, ये जो गिरावट थी दोस्तों, वो अपॉर्चुनिटी के तौर पे यहाँ पर इन, जो स्टॉक मार्केट एक्सपर्ट्स है वो कह रहे थे कि बाइंग करनी चाहिए। उन्होंने ये कहा कि they said that Yes Bank shares have managed to improve their financials in recent years, especially after the handover of its management to SBI. They said that the Yes Bank share price is close to its lower support of 18, 18 and 19. Uh, is a good accumulation zone for high risk investors. They advise position investors to buy Yes Bank at current level for a medium target of rupees 34 a piece. यानी चौंतीस रुपये का दोस्तों जो टारगेट है वो Yes Bank के इन्वेस्टर्स के लिए एक्सपर्ट्स अब कह रहे हैं कि चौंतीस रुपये का टारगेट ये Yes Bank आपको मीडियम टर्म के अंदर दिखा सकता है। तो सी हमेशा आपको एक चीज़ समझनी पड़ेगी, जो अभी दो तीन दिन के अंदर मार्केट्स के अंदर गिरावट हुई थी, ना तो इसमें Yes Bank ने कुछ गलत किया, ना कोई और शेयर ने गलत किया। खबर निकल के आई कोविड की, डर का माहौल पैदा हो गया और इसके कारण दोस्तों बाजार ने आपको एक बहुत बड़ी गिरावट दिखा दी। एक जब भी दोस्तों एकदम से सेलिंग आई, सारे शेयर्स गिरे, ऐसा तो है नहीं कि Yes Bank अकेला गिरा, सब गिरे, तो वहां पे डरने वाली बात नहीं थी। दूसरी बात क्या था कि स्टॉक जो है वो अपने सपोर्ट के आसपास आया, सपोर्ट के आसपास आया और अब दोस्तों जो मूव है वो आपको बहुत शानदार दिखा रहा है, क्योंकि सपोर्ट के आसपास आने के बाद, अट्ठारह रुपए के आसपास आने के बाद यहाँ पर एक एग्रेसिव क्या आई दोस्तों, बाइंग आई, एग्रेसिव बाइंग आई और इसलिए दोस्तों जो स्टॉक है वो इस प्रकार की आज रैली कर गया। ग्यारह परसेंट बारह परसेंट ऊपर आना ये अपने आप में दोस्तों छोटी बात नहीं होती है, ग्यारह बारह परसेंट बहुत बड़ी बात है और वो जो है वो अब स्टॉक के अंदर आपको देखने को मिल रहा है।
दोस्तों Yes bank के लिए सबसे बड़ा गेम चेंजर क्या था? सबसे बड़ा गेम चेंजर यही था कि जो इन्होंने जे सी फ्लावर्स ए आर सी को ये invoke shares of Dish TV और सिक्स अदर कंपनीज के जब दिए, ये कंपनी के लिए बहुत बड़ा गेम चेंजर था because ये बहुत ज़्यादा कंपनी के लिए अब स्ट्रेस लोन्स आप समझ लीजिए कि दिक्कत कितनी वाली बड़ी बात है। लेकिन जैसे दोस्तों कंपनी ने ये बेच दिया या फिर कह सकते हैं ट्रांसफ़र कर दिया, कंपनी के ऊपर से एक बोझ हट गया because Yes bank ने 44.5 crore shares of Dish TV India accounting of 24.2 percent of the total share capital of the company. जब 44.5 करोड़ शेयर, आप समझ लीजिए जब इतनी ज़्यादा चौबीस, साढ़े चौबीस परसेंट के आसपास की हिस्सेदारी अगर कोई कंपनी किसी कंपनी को दे रही है और फिर वो कर रही है, तो इससे कितना पैसा, 48,000 करोड़ रुपीस के जो ये स्ट्रेस लोन थे वो दोस्तों कंपनी के सर से चले गए। तो जैसे ही ये हुआ, इसके बाद मार्केट्स ने इसी प्रकार की तेज़ी क्यों दिखाई, because लगातार ये कंपनी के लिए सरदर्द बने हुए थे और जैसे ही कंपनी इससे निकली, स्टॉक जो है वो बढ़िया करता हुआ देखने को मिल गया। और अब लगातार फाइनेंशियल्स दोस्तों कंपनी के सुधर रहे हैं, कंपनी बढ़िया नंबर्स पेश कर रही है, तो कह सकते हैं कि Yes bank अभी भी पूरा बैक ऑन ट्रैक नहीं आया, ये बात आप ध्यान रखिएगा। पूरा बैक ऑन ट्रैक कहना गलत होगा, बट अगेन चीज़ें जो है वो डेफिनेटली बेटर एंड बेटर हो रही है डे बाय डे। और ये याद रखिएगा एक प्रोसेस है, लगातार दोस्तों जो चीज़ें है वो बढ़िया होगी, बट समय लगेगा, एकदम से कुछ चीज़ें होगी नहीं और एकदम से आप अगर सोच के चलते कि चीज़ें सुधर जाएगी तो डेफिनेटली ऐसा नहीं होने वाला है। आज जो स्टॉक जो बढ़ रहा है उसके पीछे का रीज़न क्या है, because जो लास्ट तीन साल से कंपनी के ऊपर वर्क हो रहा है, लास्ट थ्री इयर्स के अंदर जो दोस्तों यहाँ पर एसबीआई आप ले लीजिए, जो कंपनी के मैनेजमेंट है, जिस प्रकार का काम किया है, कह सकते हैं यहाँ पर कंपनी ने, वो बहुत बढ़िया है, लाजवाब है, तारीफ़ के योग्य है, ये मैं आपको ज़रूर कहूँगा। बिकॉज मैनेजमेंट को दोस्तों डेफिनेटली एग्रेसिव रुख अपनाना था, बिकॉज जिस प्रकार से Yes bank का नाम खराब हुआ, एक तो सबसे बड़ी बात गुडविल आपको पता है कि बनाने में कितना टाइम लगता है और जाने में कितना जल्दी लगता है। प्लस जो यहाँ पर राणा कपूर इन सब ने किया वो डेफिनेटली दोस्तों बिल्कुल भी सही नहीं था। लेकिन अब जब से मैनेजमेंट चेंज हुआ, जब से दोस्तों यहाँ पर जो बाकी बैंक्स ने इसके अंदर हिस्सेदारी बढ़ाई, डेफिनेटली उनका एक से आया, उनका मैनेजमेंट काफ़ी ज़्यादा एक्सपीरियंस था। एंड डेफिनेटली देखिए अब एसबीआई समझ लीजिए कितनी बड़ी बैंक है, वो अगर दोस्तों Yes bank को वापस से मैनेज करके चला रही है तो अपने आप में वो बेहतर ही सोचेगी, बिकॉज उनके खुद के पैसे लगे हुए हैं। तो इसलिए Yes bank के अंदर वापस से चीज़ें सुधर रही है और वो अब बढ़िया रुख की तरफ जा रहा है। अब दोस्तों करना क्या चाहिए Yes bank के अंदर, सी साफ साफ बात है कि थोड़ा सा पेशेंस रखिए, होल्ड करिए। थोड़ा सा लंबी अवधि का आप सोचेंगे तो पैसा दोस्तों ज़रूर बनेगा। शॉर्ट टर्म में ज़रूर मार्केट के अंदर आपको जो आज तेज़ी देखी है वो हो सकता है कि एक दो दिन बाद फिर से गिरावट में तब्दील हो जाए।
कोई बड़ी बात नहीं है। बट अगेन आपका विजन क्या है, हमेशा दोस्तों आपको आपकी खुद की टाइमलाइन पता होना चाहिए कि मैं शेयर को कितने समय तक होल्ड कर सकता हूँ। मुझे लगता है कि Yes Bank का समय जो है वो धीरे धीरे आ रहा है, चीज़ें बहुत सुधर रही है, पेशेंस रखिए, टाइम दीजिए, ये ज़रूर दोस्तों शेयर जो है वो श्योर शॉट बढ़ने वाला है। बस पेशेंस आपको रखना पड़ेगा, मेरा पर्सनल ओपिनियन यही है। मुझे लगता है कि दोस्तों पच्चीस रुपये का लेवल जो है वो हो सकता है कि आपको यहाँ पर आने आने में थोड़ा सा टाइम लगे, दो तीन महीने से ज़्यादा लगे, बहुत प्रोबेबल चांसेस है, बट अगेन वो आएगा ज़रूर। तो ओवरऑल सलाह यही है कि होल्ड करिए और बिल्कुल बने रहिए। कंपनी के फाइनेंशियल्स अब डेफिनेटली क्यू थर्ड के नंबर्स बहुत जल्द आने वाले हैं और क्यू थर्ड के नंबर्स जब निकल के आएंगे तो चीज़ें और भी ज़्यादा आपको साफ-साफ पता चलेगी। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही था। होप सो वीडियो बढ़िया लगा होगा, अगर लगा तो लाइक कर देना, चैनल से पहली बार जुड़ो सब्सक्राइब कर देना। आपका क्या मानना है comment सेक्शन में जरूर बताइएगा। Thank you friends watching this video.